नमस्कार, मैं जनगुप्ता शिवम गौतम। जिस तरीके से Mumbai पुलिस काम कर रही है या उसके अलावा uddhav thackeray, शरद पवार, सोनिया का जो पसोटाबाद Maharashtra में चल रहा है, उसका एक और घिनौना रूप देखने को अब मिल रहा है। पहले रिपब्लिक टीवी के वाइस प्रेसिडेंट को गिरफ्तार किया गया था घनश्याम सिंह को, और अब खबर यह है कि आज संडे के दिन यानी रविवार के दिन रिपब्लिक टीवी के सीईओ विकास खानचंदानी को गिरफ्तार कर लिया Mumbai पुलिस ने। और इसके पीछे जो वजह है, किस आधार पर गिरफ्तार किया है, वो है 1400 पेज की जो चार्जशीट टीआरपी मामले में Mumbai पुलिस ने लगाई है, उस चार्जशीट में रिपब्लिक टीवी को आरोपी बनाया गया है। इसके अलावा ने-, News नेशन और वाओ टीवी को भी आरोपी बनाकर यह कहा गया है कि ये सभी चैनल टीआरपी में घोटाला किया करते थे। लेकिन हास्यास्पद बात यह है कि ये जिस एफआईआर के बेसिस पे हुआ है, उस एफआईआर में न बाओ चैनल का नाम था, न News नेशन का और ना ही रिपब्लिक टीवी का। उस एफआईआर में जिसका नाम था, उस India टुडे के किसी भी अधिकारी या पत्रकार या किसी भी चैनल मालिक को अभी तक गिरफ्तार तो क्या उनको सम्मन भी नहीं किया है Mumbai पुलिस ने। यानी आप समझ सकते हैं कि अगर कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति अपराध के लिए एफआईआर दर्ज कराता है और उसमें किसी को मुख्य अभियुक्त बनाता है, उस अभियुक्त को तो Mumbai पुलिस क्लीन चिट दे देती है और 48 घंटे के अंदर यह कह देती है कि India टुडे ग्रुप का इसमें कोई दोष नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ रिपब्लिक टीवी को बार-बार निशाना बनाया जाता है। पहले उसके 1000 से ज़्यादा कर्मचारियों के खिलाफ एफआईआर की जाती है, उन्हें सम्मन किया जाता है, उसके बाद में उसके कई बड़े अधिकारियों को पूछताछ के बहाने प्रताड़ित किया जाता है, 1000 घंटे की पूछताछ की जाती है। इससे भी Parambir Singh और uddhav thackeray नहीं मानते और घनश्याम सिंह की गिरफ्तारी कर लेते हैं। घनश्याम सिंह को जमानत मिल जाती है। उसके बाद में फिर से रिपब्लिक टीवी को निशाना बनाने के लिए विकास खानचंदानी को गिरफ्तार कर लिया जाता है और कोर्ट में आज Mumbai पुलिस ने विकास के खिलाफ 14 दिन की रिमांड की मांग की है। अब आपको यह भी बता देते हैं कि इस पूरे के पूरी जो चार्जशीट है जिसके आधार पर यह सब नाटक खेला जा रहा है, उसको कैसे बनाया गया है, उसमें क्या-क्या खामियां हैं और उसमें क्या-क्या धाराएं लगाई गई हैं। अगर धाराओं की बात की जाए तो इस पूरी चार्जशीट में जो धाराएं लगाई गई हैं, जिन्हें जिन लोगों को फरार अभियुक्त घोषित कर रही है Mumbai पुलिस, इसमें रिपब्लिक की एक अन्य जो अधिकारी हैं प्रिया मुखर्जी, उन्होंने भी कर्नाटक में अपनी अग्रिम जमानत याचिका लगाई थी। विकास खानचंदानी ने भी अग्रिम जमानत याचिका लगाई थी क्योंकि इसमें 12 लोगों के नाम है और उसमें से एक विकास खानचंदानी भी है।
उस याचिका पर जो कि अग्रिम जमानत की याचिका थी, सोमवार को सुनवाई होनी थी और उससे पहले ही Mumbai पुलिस ने ये सब ड्रामा किया, क्योंकि उसे पता था कि शायद सोमवार को विकास खानचंदानी को अग्रिम जमानत मिल जाएगी और ऐसी स्थिति में वो रिपब्लिक टीवी को परेशान नहीं कर पाएंगे, उसके अधिकारियों को प्रताड़ित नहीं कर पाएंगे। इसके लिए जल्दी करते हुए बहुत ज़्यादा एक्शन लेते हुए Parambir Singh और उसकी पुलिस ने विकास खानचंदानी को गिरफ्तार कर लिया। जो धाराएं इस चार्जशीट में लगाई गई हैं, यानी आरोप पत्र में लगाई गई हैं, वो है 409, 420, 465, 468, 406, 120 बी, 201, 204, 212 और 34। ये धाराएं लगाई गई हैं 12 लोगों के खिलाफ और ये कहा गया है कि हमने तमाम लोगों से पूछताछ की, जिसमें रिपब्लिक टीवी के ऑडिटर्स भी हैं और उसके आधार पर हमने ये जो चार्जशीट है इसको बनाया है, इसकी रचना की है, या आप कह सकते हैं कि इसकी स्क्रिप्ट लिखी गई है। चार्जशीट वैसे पुलिस अपनी जांच के आधार पर जो तथ्य निकलकर सामने आते हैं उसके आधार पर बनाती है, लेकिन यहाँ ये लगता है कि 1400 पेज का ये जो पूरा का पूरा चार्जशीट के नाम पर एक प्रोपेगेंडा का उपन्यास लिखा गया है, जिसमें तमाम तरीके की पेचीदगियां डाली गई हैं, तमाम बड़ी-बड़ी धाराएं डाली गई हैं और इन धाराओं में सबसे एक जो खतरनाक धारा है वो है 120 बी, जिसके तहत ये होता है कि जितने भी आरोपी हैं उन पर समान रूप से आपराधिक षड्यंत्र रचने का एक जो धारा लागू हो जाती है और उसके तहत सभी को समान रूप से अपराधी माना जाता है। सवाल ये उठता है कि ऐसा किया क्यों गया है। इसमें दो अन्य चैनलों के नाम भी आ रहे हैं जिनको लेकर Mumbai पुलिस या उद्धव सरकार अभी पिछले कुछ दिनों से नाराज हुई है। एक बाऊ चैनल है और दूसरा है News नेशन, क्योंकि News नेशन में दीपक चौरसिया काम करते हैं और दीपक चौरसिया भी अब जिस तरीके से Maharashtra की सरकार की आलोचना कर रहे हैं उसके बाद वो भी निशाने पर अब Maharashtra सरकार के हैं, Parambir Singh की Mumbai पुलिस के हैं। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि इसी मामले में हर्षा रिसर्च और बार्क दोनों के दोनों एजेंसियां जो हैं वो हाईकोर्ट पहुंची थी और वहां उन्होंने हाईकोर्ट से ये गुहार लगाई थी कि इस पूरे मामले को जैसे टीआरपी घोटाले के नाम से जाना जा रहा है, इसको Mumbai पुलिस से लेकर सीबीआई या किसी अन्य केंद्रीय एजेंसी को दे दिया जाए, क्योंकि सीबीआई इस पूरे मामले में जांच करने के नाम पर लोगों को प्रताड़ित कर रही है और बदले की भावना से कार्रवाई कर रही है। उससे पहले सुप्रीम कोर्ट में भी हर्षा रिसर्च की तरफ से यह कहा गया था कि उसके बड़े अधिकारियों को इसलिए परेशान किया जा रहा है और उन पर यह दबाव डाला जा रहा है कि वो रिपब्लिक टीवी के बारे में ये बयान दे दें कि रिपब्लिक टीवी ने जो एक रिपोर्ट का हवाला दिया था जिसमें India टुडे ग्रुप का नाम था, वो रिपोर्ट झूठी थी, वो रिपोर्ट हंसा रिसर्च की नहीं थी और अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो उन्हें जेल में डाल दिया जाएगा या पूछताछ के बहाने प्रताड़ित किया जाएगा, जिसको लेकर जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और इंदिरा बनर्जी की खंडपीठ ने Mumbai पुलिस को यह निर्देश दिया था कि वो किसी भी हालत में हंसा रिसर्च के अधिकारियों को परेशान नहीं कर सकते हैं। पूछताछ अगर करनी है तो वो उन्हें पहले सम्मन करें और हफ्ते में केवल दो बार पूछताछ के लिए दो दो घंटे के लिए बुला सकते हैं। और दूसरी तरफ हाई कोर्ट में जब यही याचिका गई थी जिसमें यह कहा गया था कि इस पूरे मामले को सीबीआई ट्रांसफर कर दिया जाए, उस पर अभी भी सुनवाई चल रही है। तो ऐसी स्थिति में Mumbai पुलिस को पता है कि ये पूरा का पूरा मामला जिसको लेकर उसने पहले रिपब्लिक टीवी को बदनाम किया और उसका साथ रजत शर्मा टाइप के तमाम जो जलन वाले ईर्ष्यालु पत्रकार थे उन्होंने उसका फ़ायदा उठाया, रिपब्लिक टीवी पर आरोप लगाया। लेकिन रिपब्लिक टीवी के पास वो रिसर्च, हंसा रिसर्च की रिपोर्ट आ गई और उसमें उन्होंने पूरा का पूरा भंडाफोड़ कर दिया था Parambir Singh की प्रेस कॉन्फ्रेंस का और उन आरोपों का जिसमें यह कहा गया था कि ये जो टीआरपी घोटाला है ये करीब चालीस हजार करोड़ का है। लेकिन बाद में जब बार्क के पुराने पेपर सामने आए, बार्क का एक पाँच लाख का जुर्माना जो उसने India टुडे ग्रुप पर लगाया था और कई ऐसे वार्निंग लेटर सामने आए, उसमें स्पष्ट हो गया था कि टीआरपी में घोटाला तो हो रहा था लेकिन इसको कराने का काम India टुडे ग्रुप कर रहा था, अरुण पुरी का ग्रुप कर रहा था, राजदीप सरदेसाई और राहुल कंवल का चैनल कर रहा था, रोहित सरदाना अंजना ओम कश्यप का चैनल कर रहा था। लेकिन उस पर आरोप लगाने की बजाय उल्टे उनको बचाने का काम Parambir Singh ने किया, Mumbai पुलिस ने किया और इस सब के लिए उन्होंने जिम्मेदारी का ठीकरा जो था वो फोड़ दिया Arnab Goswami के चैनल के ऊपर, क्योंकि वजह यह थी कि Arnab Goswami इस Mumbai पुलिस और uddhav thackeray की सरकार पर सुशांत सिंह राजपूत का मामला हो या पालघर का मामला हो या उससे पहले के जो मामले रहे उनमें बार बार सवाल उठा रहे थे, बार बार इनकी पोल खोल रहे थे। कोरोना को लेकर भी जो कुछ इन लोगों ने किया था उस पर भी सवाल उठ रहे थे और इसी वजह से uddhav thackeray के साथ साथ सोनिया और शरद पवार भी Arnab Goswami से नाराज थे, उसके चैनल से नाराज थे, क्योंकि पालघर के मामले में जिस तरीके से Sonia Gandhi को एंटोनियो माइनो कहकर पुकारा था Arnab Goswami ने, उसके बाद सोनिया इतनी खिसिया गई थी कि उसने पूरे देश में अर्नब के खिलाफ 2000 एफआईआर दर्ज करा दी थी और उसी वजह से uddhav thackeray को भी उसने कहा था कि किसी भी हालत में Arnab Goswami को सबक सिखाना है। इसी कड़ी में शरद पवार का भी बयान सामने आया था और बाद में एक स्टिंग ऑपरेशन भी सामने आया था जिसमें नवाब मलिक को यह कहते हुए सुना गया था कि Arnab Goswami को हम इतना परेशान कर देंगे कि वो आत्महत्या कर लेगा सुशांत राज, सुशांत सिंह राजपूत की तरह से। लेकिन सुशांत सिंह राजपूत और इस मामले में एक समानता जरूर देखने को मिल रही है कि जिस तरीके से सुशांत सिंह राजपूत के मामले में सबसे बड़ी आरोपी रिया चक्रवर्ती को सुशांत सिंह के घर वालों ने बताया था और भी तमाम जो परिस्थिति जन्य सबूत थे वो भी चीख चीख कर ये कह रहे थे कि इस मामले में सबसे बड़ा आरोपी अगर कोई है वो तो रिया चक्रवर्ती है। लेकिन उसी रिया चक्रवर्ती को बचाने का काम किया Parambir Singh की Mumbai पुलिस ने, ठीक उसी तरीके से जैसे टीआरपी घोटाले में एफआईआर में हंसा रिसर्च फाउंडेशन ने आरोप लगाया था फकत मराठी और एक एक और अन्य मराठी चैनल के साथ साथ सबसे बड़ा आरोप लगाया गया था India टुडे ग्रुप पर, लेकिन उसी India टुडे ग्रुप को Mumbai पुलिस ने क्लीन चिट दे दी और ये कह दिया कि उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला है। यहाँ दिलचस्प बात एक और है जो ईडी ने बड़ा खुलासा किया था कि इस पूरे मामले में सबसे बड़ी जो जांच का शुरुआत का जो केंद्र था वो था बार्क का डाटा, जिसको कि Mumbai पुलिस ने कभी मांगा ही नहीं जांच के लिए, और उसकी बगैर जांच किए बगैर पड़ताल किए 1400 पेज की एक चार्जशीट बना दी गई, जिसमें 12 लोगों को आरोपी बना दिया गया और उन 12 लोगों के खिलाफ 409, 420 जैसी जघन्य धाराएं लगा दी गई, 120 भी जैसी धाराएं लगा दी गई। इस सब के पीछे एक साजिश है, जिस साजिश का पूरा का पूरा जो स्क्रिप्ट है वो सोनिया शरद और uddhav thackeray ने लिखी है। यानी कि पसोटाबाद के तहत वो Arnab Goswami के चैनल को किसी भी हालत में बंद कराने की एक बड़े षड्यंत्र पर काम कर रहे हैं और उसके लिए वो बार बार इस तरीके की हरकतें करते हुए नजर आ रहे हैं। कभी घनश्याम सिंह को गिरफ्तार किया जाता है, कभी Arnab Goswami को दूसरे मामले में जो दो साल पहले बंद हो गया है उसमें गिरफ्तार करके जेल में प्रताड़ित करने की कोशिश की जाती है। घनश्याम सिंह ने बाहर आके ये बयान भी दिया था कि उनको बेल्टों से पीटा गया था, यानी पहले से ये तैयारी करके रखी हुई है। और इसका जो सबूत ये है कि जिस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी Parambir Singh के द्वारा, उसमें भी स्पष्ट तौर पर जो खिसियाहट थी उनके चेहरे पर, और बार बार वो ये कह रहे थे कि हम Arnab Goswami यानी कि रिपब्लिक टीवी चैनल के तमाम जो ऑडिटर्स हैं, जो एडिटर्स हैं, जो बड़े अधिकारी हैं, उन सभी को थाने में लाकर पूछताछ करेंगे और उनसे सच्चाई उगलवाएंगे। दरअसल यह सच्चाई नहीं थी, बल्कि जो प्रोपेगेंडा, जो एक स्क्रिप्ट सोनिया शरद और उद्धव के द्वारा लिखी गई है, उस स्क्रिप्ट के तहत झूठे बयानों पर हस्ताक्षर कराने की कोशिश Mumbai पुलिस कर रही थी। इसको लेकर रिपब्लिक टीवी अग्रिम जमानत के लिए भी जाता है, लेकिन अग्रिम जमानत की सुनवाई से पहले जिस तरीके से कार्रवाई की गई है ये उसी तरीके से है जैसे कंगना रनौत का घर तोड़ने से पहले जब कंगना रनौत हाई कोर्ट पहुंच जाती है, हाई कोर्ट में सुनवाई होने वाली है ग्यारह बजे और उससे दो घंटे पहले उसके बंगले को तोड़ दिया जाता है। निश्चित तौर पर Mumbai पुलिस जो कुछ कर रही है वो संविधान का अपमान है, वो सुप्रीम कोर्ट का अपमान है, वो हाई कोर्ट का अपमान है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट Parambir Singh के खिलाफ, Mumbai पुलिस के खिलाफ इस मामले में कई बार टिप्पणी कर चुका है, इस पर ऑब्जेक्शन उठा चुका है जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी Parambir Singh ने, और उसी तरीके की टिप्पणियां की गई थी हाई कोर्ट के द्वारा। लेकिन इन सबको नज़रअंदाज करते हुए, इन सब पर कान न देते हुए, ध्यान न देते हुए uddhav thackeray के इशारों पर काम करने वाला Parambir Singh नाम का ये आईपीएस अधिकारी जो Mumbai पुलिस का कमिश्नर है, जिस तरीके की तानाशाही कर रहा है, ऐसा लगता है कि पसोटाबाद का सबसे बड़ा जो अधिकारी है या कोतवाल है वो Parambir Singh है। और सोनिया शरद उद्धव के इशारे पर यह रिपब्लिक टीवी को बंद कराने के लिए कोई भी गैरकानूनी, कोई भी असंवैधानिक कदम उठाने से पीछे नहीं हट रहा है। जय हिंद, जय भारत।